नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital News, मैं हूं प्रफुल्ल गिरी। पांकी थाना क्षेत्र के माड़न गांव में जमीन विवाद को लेकर दो पक्षों में जमकर मारपीट हुई और विवाद इतना बढ़ गया कि एक पक्ष को गोली भी चलानी पड़ी। गोली चालन की घटना में तीसरा शख्स को घटनास्थल से कुछ ही दूरी पर जो खड़ा था उसे गोली लग गई है, जिसकी हालत अभी फिलहाल खतरे से बाहर बताई बताई जा रही है। जानकारी के अनुसार माड़न गांव के वासुदेव राम और राजकुमार राम के बीच जमीनी विवाद चल रहा था। इसी बीच अचानक गोली चलने लगी। गोली उसी गांव के अल्ताफ अंसारी के 15 वर्षीय बेटे हयातुल अंसारी के बाएं पैर में लगी। तुरंत मामले की जानकारी पांकी थाना पुलिस को दी गई। सूचना के बाद घटनास्थल पर पहुंचे पांकी थाना प्रभारी उत्तम तिवारी ने गंभीर रूप से घायल हयातुल अंसारी को इलाज के लिए पहले सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र भिजवाया, जहां से गंभीर रूप से घायल किशोर का प्राथमिक इलाज कर उसे बेहतर इलाज के लिए एमएमसीएच भेज दिया गया। घटना के बाद एक पक्ष के गंभीर रूप से घायल वासुदेव राम का इलाज सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में चल रहा है। इधर घटना के बाद ग्रामीणों में भय का माहौल है। ग्रामीणों ने तत्काल दोषियों पर कार्रवाई की मांग की। इधर मामले में पांकी थाना प्रभारी उत्तम तिवारी ने बताया कि जमीन विवाद को लेकर गोली चलने की घटना हुई है। ग्रामीणों की माने तो लगभग पांच राउंड फायरिंग हुई है, जिसमें एक बच्चे को गोली लगी है, लेकिन पुलिस ने बच्चे के जांघ में चोट लगने की जानकारी दी है। चिकित्सकों के मुताबिक भी बच्चे के जांघ में गोली फंसने की पुष्टि नहीं हुई है। पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। इस मामले में अभी तक दो लोगों को गिरफ्तार भी किया जा चुका है। गिरफ्तार युवकों में पांकी के भवरदह के बुटारी सिंह उर्फ चंपू सिंह और अनिल राम का नाम शामिल है। पुलिस ने बताया कि एक पक्ष के वासुदेव राम का पुत्र पंकज कुमार अपने चार पांच दोस्तों के साथ घटनास्थल पर पहुंचकर भय फैलाने के उद्देश्य से फायरिंग करने लगा, जिसकी वजह से किशोर को गोली लगी है।